हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are well. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं केमिकल बॉन्डिंग। थंबनेल देख लिया, केमिकल बॉन्डिंग हिंदी मीडियम में पढ़ेंगे पहले, उसके बाद में इंग्लिश में स्टार्ट करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में। तो केमिकल बॉन्डिंग, रासायनिक बंध क्या होता है? रासायनिक बंध क्यों बनाना है? रासायनिक बंध जरूरत क्या है, है ना? केमिस्ट्री में पहले ही काम है ना कि कुछ काम करते तो पहले ही बताओ जरूरत क्या है, क्यों जरूरत है, क्यों बॉन्ड बनाना है। तो हम कहेंगे कि हमने नेचर में इतने सारे एलिमेंट्स को स्टडी किया, प्रकृति में हमने इतने सारे तत्वों को देखा, और हमें जो एक अलग चीज़ नजर आई वो आई इनर्ट गैस, उत्कृष्ट गैस है, अक्रिय गैस है। प्रकृति में उत्कृष्ट गैसों को छोड़ दो तो बाकी बेचारे सब एलिमेंट काम करते हैं, सबके सब, सब जितने भी एलिमेंट्स है वो क्या करते हैं, कुछ ना कुछ अणु रूप में रह रहे हैं या यौगिक बना रहे हैं, है ना, कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं, केमिकल रिएक्शन कर रहे हैं। सिर्फ एक इनर्ट गैसेस को छोड़ दे, अक्रिय गैसों को छोड़ दे जो कोई काम नहीं करती। क्यों? हम कहेंगे देखो H तो रहता नहीं है, H2 रहता है, मतलब H परमाणु स्टेबल नहीं है, H2 अणु स्टेबल है, लेकिन हीलियम रह जाएगा आपका, हीलियम 2 बनाने की जरूरत नहीं है ना। अब O तो नहीं बनेगा, O2 बनेगा, लेकिन नियॉन ही रहेगा, नियॉन 2 बनाने की जरूरत नहीं। तो हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, ये लोग बॉन्ड ही नहीं बनाते, जीनॉन भी गिने चुने कंपाउंड्स बनाते। तो ऐसा क्या है, खास बात क्या है इनके अंदर जो ये लोग तो बॉन्ड नहीं बना रहे और बाकी सब काम कर रहे? तो ऐसा हमारे साथ भी तो होता है, हमारी लाइफ में भी तो ना बहुत सारे आसपास जो लोग देखते हैं हम कि ना यार इनको कुछ काम करने की जरूरत नहीं है ना, इनके पास इतना सारा मनी है कि ये इनकी जनरेशन टू जनरेशन आराम से क्या कर सकती है, फ्रीली एग्जिस्ट कर सकती है। आप सिर्फ घूमो बस, इतना पैसा है कि आप घूम लो, है ना, आपकी नेक्स्ट जनरेशन में घूम के आएगी, कोई टेंशन नहीं है। तो कुछ तो स्पेशल है। ऐसा हमारे पास तो कोई स्पेसिफिक कुछ नहीं, हमें तो रोज़ काम करना पड़ता है, है ना, रोज़ कुआँ खोदो, फिर पानी निकालो, उसको काम में लो, फिर अगले दिन फिर शुरू करो प्रोसेस, फिर पानी निकालो, ऐसे। तो जितने भी तत्व है वो सब सोच रहे हैं इनके पास ऐसा क्या स्पेसिफिक फॉर्म है जो हमारे पास नहीं है, है ना। तो हमने इनर्ट गैसेस को स्टडी करा। अब हम कह रहे हैं हीलियम को छोड़ दो, भाई हीलियम का बाह्यतम कोश वन एस टू है, है ना, भरा हुआ है। बाकी सब में अगर देखा जाए तो आपको लगेगा कि जितने भी एलिमेंट, जितने भी इनर्ट गैसेस हैं, जितनी भी अक्रिय गैस है, इनके बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन है, N S two, N P six, ठीक है। तो इनके पास आठ इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इनको तो कुछ भी क्या करना है कि बॉन्ड बनाने की जरूरत है नहीं। बाकी सब कहेंगे यार हमारे पास तो कोई कह रहा है मेरे पास एक है, कोई कह रहा है दो है, आठ से दो एक्स्ट्रा चल रहे हैं तो दो छोड़ दो, एक एक्स्ट्रा चल रहा है एक छोड़ दो, तीन एक्स्ट्रा चल रहे हैं छोड़ दो, चार है तो ऐसा करो चार किसी के साथ शेयर कर दो, चार छोड़ना मुश्किल है और जब तुम छोड़ नहीं सकते तो तुम्हें देगा कौन, उसके लिए भी तो छोड़ना हुआ, तो वो भी नहीं है ना। तो वो क्या करेगा, साझा कर लेगा और आठ इलेक्ट्रॉन करने की कोशिश करेगा।
पांच है तो कहेगा पांच तो ये तीन किसी छीन के आ जाता हूँ। बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन है तो क्या दो की तो छीना झपटी करनी है। और हैलोजन बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन है तो क्या एक छीन लूँ किसी से तो मेरा तो काम हो जाएगा, सामने वाला रोता रहेगा, कोई टेंशन नहीं है ना, और मैं उत्कृष्ट गैस बन जाऊंगा। तो ले दे के क्या करना है, जितने भी एलिमेंट्स है सबको अक्रिय गैस विन्यास प्राप्त करना है। अब इसके लिए चाहे छीना झपटी करनी पड़े, मतलब ट्रांसफर करना पड़े, है ना, मैं छोड़ रहा हूं तो ले ले, ठीक है, या फिर प्यार से बात करनी पड़े, शेयरिंग करनी पड़े, साझा करना पड़े, कुछ भी करके हमें क्या करना है, आठ आठ के सेट को बिठाना है, ठीक है। आगे और डिटेल में पढ़ेंगे इसको। तो कुल मिला के क्या करना है, बंद तो बनाना पड़ेगा। और वैसे भी देखो एक सेकेंड रुको, हम्म, और वैसे भी जब हम बात करते हैं एलिमेंट्स की तो हम क्या देखते हैं कि भाई H तो नहीं होता है, H2 होता है, O नहीं होता है, O2 होता है, F नहीं होता है, F2 होता है। मतलब प्रकृति में इनर्ट गैसेस, अक्रिय गैसों को छोड़ दे तो सब परमाणु जो है वो आणविक अवस्था में पाए जाते हैं। जितने भी एटम हैं वो मॉलिक्यूलर फॉर्म में रहते हैं, आणविक अवस्था में रहते हैं, मतलब बंध तो बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं केमिकल बॉन्ड, रासायनिक बंध। तो देखो क्या कह रहा है हमसे कि प्रकृति में उत्कृष्ट गैसों को आप छोड़ दो, इसके अलावा सारे एलिमेंट कंबाइंड स्टेट में होते हैं, संयुक्त अवस्था में होते हैं, आणविक अवस्था में होते हैं, है ना। यानी जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके एटम आपस में जुड़ के बंध निर्माण करते हैं और अणु बनाते हैं, ठीक है, मान लेते हैं भाई। अब <clears throat> देखो तो रासायनिक बंध किसको बोलूं मैं, तो मैं कह दूंगी भाई देखो रासायनिक बंध अगर आपको कहना है तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो आकर्षण बल जो किसी रासायनिक स्पीशीज में अवयवी कणों, चाहे अणु हो चाहे आयन हो, उसको बांधता है। रासायनिक बंध केमिकल बॉन्ड कहलाता है, ठीक है। रासायनिक बंध केमिकल बॉन्ड किसे कहते हैं, तो हम कहेंगे केमिकल बॉन्ड जो है वो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, है ना। केमिकल बॉन्ड, रासायनिक बंध क्या है, एक आकर्षण बल है, क्योंकि भाई इलेक्ट्रॉन तो घूमता रहता है, बांधोगे कैसे, रोक तो सकते नहीं, तू भी आ जा तू भी आ जा, रुक जा, रुकेगा नहीं, घूमना तो है। आई बात समझ में, घूम रहे दोनों, है ना। तो सिर्फ एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, आकर्षण बल है। अब कोई भी केमिकल स्पीशीज बोल दो, स्पीशीज क्यों लिखा, स्पीशीज क्या होती है, तो भाई जैसे को अणु है, यौगिक है, है ना, या आयनिक कंपाउंड है, या सहसंयोजक यौगिक है, या उपसहसंयोजक यौगिक है, कोई भी तरह का यौगिक हो सकता है ना। अब इतने सारे हैं तो मैंने एक स्पीशीज बोल दिया, एक तरह की प्रजाति। तो एक केमिकल स्पीशीज के अंदर, एक रासायनिक स्पीशीज के अंदर अगर मुझे परमाणुओं को बांधना है या मुझे क्या करना है, आयंस को बांधना है, तो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा, एक आकर्षण बल काम करेगा। उस आकर्षण बल को हम कहेंगे रासायनिक बंध।
ठीक है, अब मुझे बताओ कि भाई रासायनिक बंध की आपको क्या जरूरत पड़ी? नहीं बनाते चल जाता आपका काम, है ना। रासायनिक बंध की जरूरत ही क्या थी? तो हम कहेंगे नहीं यार जरूरत तो थी। क्या जरूरत थी? तो देखो रासायनिक बंध क्यों बनाया, तो हमने कहा कि चलो है ना हम बात करते हैं हाइड्रोजन की, ठीक है। मान लो एक हाइड्रोजन एटम, एक और हाइड्रोजन एटम, और दोनों मिलके क्या बनाते हैं, तो हम कहेंगे दोनों मिलके H2 बना रहे हैं, ठीक है। तो आप कहना चाह रहे हो कि भाई हाइड्रोजन परमाणु है, दूसरा H भी परमाणु है, और H2 क्या है, तो मैं कहूँगी अणु है, ठीक है। तो ये परमाणु, ये परमाणु और H2 क्या हो गया, तो हम कहेंगे अणु हो गया भाई। H और H मिलके क्या बना रहे हैं, H2, परमाणु आपस में संयोग करके क्या बना रहे हैं, अणु। अब तुम कहोगे H तो होता ही क्या है, अगर मैं हाइड्रोजन गैस का सिलेंडर लाऊं तो H लाओगे कि H2? तो तुम कहोगे सिलेंडर में तो अणु होंगे, परमाणु का तो अस्तित्व ही नहीं है, है ना। तो तुम कहोगे भाई ये तो चीज़ होती क्या है, वही मिलेगा, उसको तोड़ेंगे तो इसमें जरूर टूटेगा। तो मतलब परमाणु जो है वो अस्थायी है, ठीक है, है ना, ये अनस्टेबल है, तो भाई ये भी एटम है तो ये भी अनस्टेबल है, और अणु जो है वो स्थायी है, ठीक है। अब स्टेबिलिटी और एनर्जी जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अगर कोई चीज़ स्थायी है मतलब एनर्जी नहीं है, और अगर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा मूवमेंट कर रही है मतलब एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो फिर वो स्थायी तो ही नहीं। मतलब जैसे मान लो तुम्हें ग्लूकॉन डी पिला दिया, दो गिलास तीन गिलास ग्लूकॉन डी पिला दिया, तो एनर्जी आ गई। अब एनर्जी आ गई तो मैं सो जाओ, सो कैसे जाऊँ, ग्लूकॉन डी पी के सोता कौन है, वो बेवकूफ़ तो है नहीं, है ना। अब वो क्या करेगा, रनिंग करेगा, भागो, गेम खेलो, क्रिकेट खेलो, है ना, या चाय पी लो, कॉफ़ी पी लो, एकदम हाँ कड़क वाली, फिर तो सोओगे थोड़ा ना, फिर पढ़ने बैठोगे, है ना। आपको रनिंग करनी है, जॉगिंग करनी है, जो भी काम करना है फुल्ली एनर्जी से करोगे, है ना। तो आप कहोगे कि यार एनर्जी अगर मुझे मिली तो मैं स्टेबल तो नहीं हो सकता, मैं सो तो नहीं पाऊंगा, अब तो मुझे काम करना पड़ेगा। तो मतलब बैठना स्टेटिक कंडीशन और दौड़ना मूविंग कंडीशन, तो तुम कहोगे नहीं एनर्जी आई तो मूव करना पड़ेगा, स्टैटिक स्टेबल फॉर्म में तो नहीं रह सकता। तो कुल मिला के स्थायित्व और ऊर्जा क्या होते हैं, इनवर्सली। जो चीज़ की ऊर्जा ज़्यादा है उसका स्थायित्व कम है, और अगर आप कह रहे हो कि नहीं भाई कोई चीज़ स्थायी है मतलब ऊर्जा कम है, ठीक है, तो हम कहेंगे कि अधिक स्थायी की बात कर रहे हो तो ठीक है ऊर्जा कम है ना, H2 अणु, तो मैं कहूँगी स्थायी है मतलब ऊर्जा कम है, और ये दोनों अस्थायी है मतलब इन दोनों की ऊर्जा जो है वो ज़्यादा है। तो आपका जो सिस्टम है H और H मिलके जब H2 बना तो आपने कहा भाई हमारा सिस्टम जो है मोर एनर्जी से लेस एनर्जी की तरफ मूव हुआ, अधिक ऊर्जा से कम ऊर्जा की तरफ गया, तो बाकी की एनर्जी कहाँ गई? मान लो 100 जूल ऊर्जा थी, है ना, अब आपकी नहीं तो 50 ही हो गई, तो 50 कहाँ गई? तो भाई 50 रिलीज होगी, एनर्जी तो कंजर्व रहती है, है ना। तो हम कहेंगे अधिक ऊर्जा से कम ऊर्जा में गया तो बाकी की ऊर्जा जो है वो मुक्त हो जाएगी।
है ना। रिमेनिंग एनर्जी जो है वो रिलीज हो जाएगी, बची हुई ऊर्जा मुक्त हो जाएगी। और इस मुक्त ऊर्जा को क्या कहेंगे, तो हम कहेंगे बॉन्ड एनर्जी, बंध ऊर्जा, है ना। तो जब दो परमाणु आपस में मिलके क्या करते हैं, एक मोल आणविक स्पीशीज, एक मोल अणु का निर्माण करते हैं, तो पक्का ऊर्जा निकली, और उस मुक्त ऊर्जा को क्या कहते हैं, बंध ऊर्जा। अब बंध ऊर्जा और बंध वियोजन ऊर्जा में क्या फर्क है? तो बंध ऊर्जा तो आप दोनों ने मिलकर बॉन्ड बनाया तो बॉन्ड एनर्जी। अब मैं तोड़ दो तो तोड़ दो तो वापस तुम इतनी एनर्जी दे दो, तोड़ देंगे, है ना भाई। तुम सौ रुपये सौ रुपये मिला के दो सौ रुपये कोई चीज़ लेके आए, अब मैं कहूँ नहीं नहीं चाहिए वापस ले जाओ, तो क्या करो, वापस उसको सेल करो, सौ इसको दो सौ इसको दो, इंस्टेंट, ठीक है ना। तो तुम कहोगे भाई इन दोनों ने ये बनाया, एनर्जी निकली, वापस ये एनर्जी अणु को दे दो, है ना। तो किसी अणु को दी गई वो ऊर्जा जिससे वो क्या हो जाए, वापस अपने परमाणु में टूट जाए, स्प्लिट हो जाए। तो अब मैं इस बंद ऊर्जा की जगह उसको बोलूंगी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, बंध वियोजन ऊर्जा। बात समझ में आई ना? क्वेश्चन बने बंध ऊर्जा बंध वियोजन ऊर्जा, तो मान एक है, मतलब अलग अलग है। बंध ऊर्जा मतलब बंध निर्माण के दौरान मुक्त ऊर्जा, एक्सोथर्मिक प्रोसेस, या ऊर्जा निकली ना, तो हम कहेंगे ऊर्जा निकली, तो बच्चे ऊर्जा निकलती है तो डेल्टा एच क्या होता है, नेगेटिव, है ना। और डेल्टा एच नेगेटिव मतलब प्रक्रम कैसा है, जो फिलहाल हमने ऊपर लिखा है, तो हम कहेंगे एक्सोथर्मिक है, ऊष्माक्षेपी प्रक्रम है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। लेकिन अगर मुझे इस प्रोसेस को उल्टा करना है तो मैं H2 को अगर ऊर्जा दे दूं तो वो परमाणुवीय रूप में टूट जाएगा। तो अब जो मैं एनर्जी देने वाली हूं that will be bond dissociation energy, बंध वियोजन ऊर्जा। इतनी बात क्लियर है, समझ में आ गया है ना। और क्यों बना बंध, तो मैं कहूँ स्थायित्व प्राप्त कर। हम सब क्या चाहते हैं, स्टेबिलिटी अचीव करना चाहते हैं। भाई पढ़ लो, है ना, पढ़ लो लिख लो, अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छी लाइफ सेट हो जाए, अच्छा घर हो जाए, अच्छी गाड़ी हो जाए, अच्छे लाइफ पार्टनर मिल जाए, बढ़िया। तो स्टेबिलिटी तो चाहते हैं लाइफ के अंदर। तो एटम है, हम तो कोई भी चीज़ बाद में चाहते हैं, केमिस्ट्री तो पहले ही सोच लेती है ना। तो एटम्स हैं, जब एटम मिलके मॉलिक्यूल बनाते हैं तो क्यों बनाते हैं, तो वही अनस्टेबिलिटी से स्टेबिलिटी की तरफ मूव करना चाहते हैं, अस्थायित्व से स्थायित्व की तरफ जाना चाहते हैं। तो अस्थायित्व मतलब अधिक ऊर्जा, स्थायित्व मतलब कम ऊर्जा, तो बाकी एनर्जी गई का छोड़ दी हमने, है ना, रिलीज कर दी हमने। ये मुक्त ऊर्जा क्या होगी, बंध ऊर्जा, बॉन्ड एनर्जी। वापस तुम इतनी ऊर्जा दे दो तो पीछे चले जाएंगे, हमें कोई तकलीफ नहीं है। आई बात समझ में? लेकिन अब उस एनर्जी को हम बोलेंगे बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, बंध वियोजन ऊर्जा। इतनी बात क्लियर है, समझ में आ गया? अब ये बनाई कैसे, है ना। पहले तो देखो बंध बनाई क्यों, क्या जरूरत है ऐसे काम करने की, क्यों बना बंध? तो हम कहेंगे स्टेबिलिटी चाहिए। आपको कैसे पता कि बंध बनाने से ही स्टेबिलिटी मिलेगी? तो हमने कहा हमने ऑब्जर्व किया है, हमने इतने सारे एलिमेंट्स थे, है ना, अभी हमारे पास 118 120 एलिमेंट हो चुके हैं, तो हम कहेंगे इसे उत्कृष्ट गैसों को छोड़ के अगर देखें तो कोई काम ही नहीं कर रहा।
क्यों भाई, सब वो तो काम नहीं, उत्कृष्ट गैसों को छोड़ के देखें तो बेचारे सब काम कर रहे हैं, इनर्ट गैसेस काम नहीं कर रही, तो भाई तुम काम क्यों नहीं कर रहे? तो इनका तो अष्टक पूरा है, इनको काम करने की जरूरत नहीं। तो अच्छा, इनका अष्टक पूरा है, इनको काम करने की जरूरत नहीं, तो हमारा भी कर दो, हम भी काम नहीं करेंगे। तो अब आप अष्टक पूरा कैसे करो, आपके पास तो है नहीं, है ना। तो हम कहेंगे ठीक है, कुछ जुगाड़ लगाते हैं। तो जिनके पास आठ से ज़्यादा है वो कहेंगे यार ट्रांसफ़र करवा लो, कम है दो चार कम पड़ रहे हैं तो कहेंगे एक्सेप्ट करवा लो, और चार ही है तो चार तो छोड़ना भी नहीं है और चार कोई देने वाला भी नहीं है, तो शेयरिंग करवा लो। तो कुल मिला के बंद तो बनाना पड़ेगा। फिर हमने और स्टडी किया तो हमने कहा देखो एटम तो रहता ही नहीं, मॉलिक्यूल रहता है, तो जरूर इसने कुछ कॉम्बिनेशन तो किया होगा। तो कॉम्बिनेशन को ही तो हम क्या बोल रहे हैं, केमिकल बॉन्ड, है ना, रासायनिक आबंधन, रासायनिक संयोग से बनता है। और संयोग क्यों करना है? उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए हमें कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब बनता कैसे है ना, तो देखो इनिशियल जो कॉन्सेप्ट है कि भाई कोई भी बॉन्ड बनता है उसकी वजह क्या है। तो हम कहेंगे देखो मान लो दो एटम इनफाइनाइट दूरी पे है, है ना, बंध कैसे बनता है? तो हम कहेंगे अनंत दूरी पे, मैं यहाँ तू वहाँ, तो वही रहे, कोई टेंशन नहीं, हमें कोई लेना देना ही नहीं है, हमें पड़ी ही नहीं। तो जब दो परमाणु अनंत दूरी पे होते हैं at R equals to infinity, है ना, हमें कोई मतलब नहीं है, आप इतने दूर रहो तो ठीक है। तो बच्चे जब दो परमाणु अनंत दूरी पे होते हैं तब प्रतिकर्षण बल सदैव, है ना, प्रतिकर्षण बल सदैव आकर्षण बलों से ज्यादा होते हैं। यानी इनफाइनाइट डिस्टेंस है तो फिर क्या ही मतलब। अब इनफाइनाइट मतलब ये मत सोच लेना कि इनफाइनाइट तो मतलब एक एटम इंडिया में एक एटम अमेरिका में, ऐसा नहीं है। एटम आप एक पूरी जीती जागती बॉडी हो, है ना, तो आपके लिए इंडिया अमेरिका मान लो इनफाइनाइट डिस्टेंस हो गया, है ना। लेकिन एटम तो कितना होता है, एटम का साइज क्या था, नाभिक का आकार क्या पड़ा था, दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर, है ना। परमाणु का आकार क्या पड़ा था, दस की पावर माइनस दस मीटर। तो मैं यहाँ बहुत ही छोटा आकार है। तो जो एंगस्ट्रॉन्ग में चीज़ें चल रही है, नैनोमीटर में चीज़ें चल रही है, है ना, तो एक एटम यहाँ है, बिल्कुल मैं तुम्हें दिखा रही हूँ, डॉट दिख रहा है, दिखेगा तो नहीं ना, नैनोमीटर कितना छोटा सा हुआ, तो उसके लिए ये इतनी दूरी भी क्या हो गई, अनंत है, है ना। आप इतने से पार्टिकल हो, बिल्कुल इतने से हो, जैसे चींटी होती है ना, तो चींटी के लिए हमारा जो घर है वो अनंत हो गया ना। आपके लिए तो अनंत नहीं है, आपको तो दिख रहा है नहीं रूम है रूम है रूम, लेकिन वो चींटी है ना, तो आपको लगेगा उसके लिए तो अनंत है, पूरा घर कैसे घूमूँगी, है ना, वॉक बहुत ज़्यादा ही हो जाएगी, आपके लिए थोड़ा ना होगी, तो समझे। तो फिर आप में और चींटी में डिफरेंस है, तो फिर उसके लिए वो चीज़ अनंत होगी। तो एटम तो बिल्कुल छोटा सा है, तो उसके लिए तो दस सेंटीमीटर की दूरी, पचास सेंटीमीटर की दूरी भी क्या होगी, अनंत हो गई। आई बात समझ? तो एक यहाँ है, एक दो सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर दूर है, तो कहेगा मतलब नहीं है, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है, हटाओ, तो कोई लेना देना नहीं है, मतलब प्रतिकर्षण बल ज़्यादा है आकर्षण बल से। लेकिन अगर दो एटम एक दूसरे के नज़दीक आते हैं तब भी हमारे पास दो चीजें, देखो एक परमाणु और दूसरा परमाणु, है ना, if they come close to each other, जब दो परमाणु एक दूसरे के नजदीक आते ठीक है, तो हम कहेंगे देखो ये नाभिक नाभिक तो लड़ लेंगे, तू भी प्लस है मैं भी प्लस हूँ, भग जा, तो प्रतिकर्षण है ना, नाभिक प्लस दूसरा नाभिक भी प्लस, तो क्या होगा, प्रतिकर्षण। और ये भी आपस में लड़ लेंगे, हटो यहाँ से, क्या मैं भी माइनस तू भी माइनस, भागो यहाँ से, तो यहाँ पे क्या है, प्रतिकर्षण। तो हमको तो पहले ही था ना पास बोला कि क्यों लड़ाई कराई, तो रुको शांति रखो। अब देखो मान लो एक एटम, ये उसका इलेक्ट्रॉन, दूसरा एटम, ये उसका इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब क्या होगा, तो भाई अब ये नाभिक इसको तो अट्रैक्ट करेगा ना, क्या मैं प्लस हूँ तो माइनस है, आकर्षण तो रहेगा, कितना भी कर लो, ऑपोजिट चार्ज में अट्रैक्शन होता है। तो मैं यहाँ, यहाँ तो आकर्षण बल काम करेंगे। ये कहेगा मैं थोड़ा ना फ्री बैठा हूँ ना, मेरे को भी मिल गया ये इसका नाभिक, तो इसमें भी क्या होगा, आकर्षण, ठीक है। तो भाई आकर्षण भी है और प्रतिकर्षण भी है, है ना, झगड़ा भी है और प्रेम भी है, और जीत किसकी होगी, जो ज्यादा होगा, है ना। तो मैं तुम्हें लाइक भी करती हूँ और उतना उतना डिसलाइक भी करती हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं। अब बात कैसे बनेगी या बिगड़ेगी, तो लाइक ग्रेटर देन डिसलाइक या डिसलाइक ग्रेटर देन लाइक, इतनी तो बात है ना। तो फिर हम कहेंगे भाई अगर आकर्षण बलों के मान, है ना, आकर्षण बल का मान प्रतिकर्षण बल से ज्यादा हो गया तो एटम बंध बनाना क्या करेगा, प्रारंभ करेगा। आगे बात समझ में, व्हेन अट्रैक्शन फोर्सेस, जब आकर्षण बल क्या हो जाएँगे, तो बच्चे जब आकर्षण बल का मान प्रतिकर्षण बल से अधिक होगा, जब आकर्षण बल का मान प्रतिकर्षण बल से अधिक होगा तो भाई बॉन्ड बनना शुरू, केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन स्टार्ट, है ना, रासायनिक बंध बनना प्रारंभ हो जाएगा। आई बात समझ में, क्लियर? तो जब दो एटम अनंत दूरी पे हैं तो हम कहेंगे हमें कोई लेना देना नहीं, प्रतिकर्षण ज्यादा होगा। जब दो एटम नजदीक आते हैं, नाभिक और नाभिक बोलेगा हटो, प्रतिकर्षण, इसका इलेक्ट्रॉन इसका इलेक्ट्रॉन बोलेगा भाग जाए यहाँ से, प्रतिकर्षण, इसका इलेक्ट्रॉन इसके नाभिक को बोलेगा नहीं आकर्षण, इसका इलेक्ट्रॉन इसके नाभिक को बोलेगा नहीं आकर्षण। तो जब आकर्षण बल का मान प्रतिकर्षण से ज्यादा होगा तो बॉन्ड बनना ही, फिर हमें कुछ सोचना ही नहीं है, बढ़िया बना देंगे बॉन्ड, ठीक है। तो देखो इसको हम एक ग्राफ से समझाते हैं, यहाँ आपके काम आएगा ये। देखो ये आपका देखा होगा आपने कहीं ना कहीं केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन का ग्राफ है बच्चे। ये पोटेंशियल एनर्जी है ना, तंत्र की स्थितिज ऊर्जा, potential energy of the system, ठीक है भाई। ये हमारे तंत्र की होगी स्थितिज ऊर्जा और ये हो गई आपके अंतर्नाभिकीय दूरी, ठीक है, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, अंतर्नाभिकीय दूरी।
ठीक है, अब क्या होगा तो सुनो, है ना, अगर दो परमाणु अनंत दूरी पे, ठीक है, तो ये कह रहा है नो ओवरलैप, कोई ओवरलैपिंग, ओवरलैपिंग मतलब अतिव्यापन, क्यों ही करना है अतिव्यापन, तो हम कहेंगे हाँ अतिव्यापन नहीं होगा, है ना, क्यों नहीं होगा, तो हम कहेंगे कि इनमें कोई आकर्षण बल ही नहीं है। ठीक है, ये बात चल रही है आर इक्वल्स टू इनफाइनाइट, ठीक है, बहुत दूर है, छोड़ो। लेकिन जब दो त-, अ, एटम जो है एक दूसरे के नजदीक आते हैं, तो देखो जैसे जैसे नजदीक आते हैं और आकर्षण बल बढ़ते हैं तो तंत्र की ऊर्जा क्या होती है, घट रही है, है ना। यहाँ इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी क्या है, लीस्ट है, है ना, तो ऊर्जा न्यूनतम, स्थायित्व अधिकतम। स्थायित्व कब मिलेगा, आकर्षण से कि प्रतिकर्षण से, है ना। तो हम कहेंगे स्टेबिलिटी कब आती है, जब हम प्यार से रहते हैं तो स्टेबिलिटी आती है, लड़ाई झगड़े में थोड़ा स्टेबिलिटी आती है, तो आकर्षण बल ज्यादा होंगे। तो यहाँ इस पॉइंट पे आपको ग्राफ दे दें और तुम्हें पूछे कि लो बताओ बंध कौन से पॉइंट पे बनेगा, ए बी या सी, तो तुम कहोगे ये, ये पॉइंट पे बॉन्ड बनना है। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट पे सिस्टम की एनर्जी क्या है, लीस्ट है, गई कहाँ, अरे भाई मुक्त हो गई, इतनी एनर्जी लेके आए थे इतनी है, तो बाकी जो गैप है ना वही तो आपका बंध ऊर्जा है, वही तो एनर्जी उसने छोड़ी है। और वो पूछे नहीं बंध वियोजन ऊर्जा कैलकुलेट करो, तो तुम ये डिस्टेंस ये डिफरेंस कैलकुलेट नहीं कर सकते क्या, बता दो इतनी नहीं, क्या तकलीफ है। आगे बात समझ में। तो बच्चे जब पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा, तो आपको क्या बताना है, जब तंत्र की स्थितिज ऊर्जा, है ना, नोट्स में डालोगे इसको, है ना, पोटेंशियल एनर्जी, जब तंत्र की स्थितिज ऊर्जा potential energy of the system is minimum, तंत्र की स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होगी, ठीक है ना, मिनिमम होगी, तब बंध निर्माण प्रारंभ हो जाएगा। बॉन्ड फॉर्मेशन आपको लगेगा हाँ अब स्टार्ट हो चुका है, इतनी बात क्लियर है, बॉन्ड फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा, बंध निर्माण प्रारंभ हो जाएगा, या होगा लिख देना यार, ठीक है, जो भी है, क्लियर है, समझ में आ गया। अब तुमको नहीं और नजदीक आ गए, दो एटम बहुत दूर थे, अब नजदीक आए, नजदीक आए, नजदीक आए, इस पॉइंट पे आ गए, और नजदीक आए तो फिर लड़ाई शुरू हो जाएगी, है ना। एक प्रॉपर डिस्टेंस हमें हर जगह मेंटेन रखना ही पड़ता है, उससे ज्यादा नजदीक आए तो लड़ाई तो थी ना, आपका नाभिक और दूसरे का नाभिक एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर रहे थे, आपका एटम का इलेक्ट्रॉन और दूसरे एटम का इलेक्ट्रॉन वो भी तो प्रतिकर्षित कर रहे थे, ठीक है, ऑपोजिट वाले में अट्रैक्ट हो गए तो वो बॉन्ड बनाना स्टार्ट कर दिया, लेकिन लड़ाई तो पहले से थी सही, तो और नजदीक लाने की कोशिश करोगे तो प्रतिकर्षण बढ़ जाएगा और एनर्जी देखो, है ना, पहले जो लड़ाई थी ना उससे ज्यादा ही हो जाएगी, रिपल्शन इतना तगड़ा है, सिस्टम की एनर्जी और बढ़ जाएगी। तो इस ग्राफ को यूं उल्टा पढ़ना है, आई बात समझ? टीचर से पढ़ोगे तो तुम्हें सिखाएगा बेटा देखो ऐसे पढ़ना है, खुद पढ़ोगे तो अच्छा ये यूँ है यूँ है यूँ है, ये क्या चल रहा है, <laughs> ये थोड़ा ना कुछ चल रहा है। तो जब दो एटम इनफाइनाइट डिस्टेंस पे हो तो कोई मतलब नहीं है, कोई बॉन्ड नहीं है, है ना। नजदीक आए आकर्षण बल बढ़ेगा, आकर्षण बल बढ़ेगा। जब तंत्र की स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम है, आकर्षण बल अधिकतम है, तो अब देखो कोवेलेंट बॉन्ड है, आगे हम पढ़ेंगे Sahsanyojak bandh, तो अतिव्यापन होगा। एक एटम और दूसरे एटम का कुछ हिस्सा ओवरलैप हो जाएगा, चिपक जाएगा, इलेक्ट्रॉन उस पर्टिकुलर एरिया में आ जाएंगे। नहीं तो आयनिक बॉन्ड भी हो सकता है, भाई मैं इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ तो इलेक्ट्रॉन रख ले, है ना, मैं भी खुश तू भी खुश, प्लस है माइनस है, जिंदगी भर आकर्षण तो रहेगा और ट्रांसफर भी है ही, है ना। तो जब ट्रांसफर कर रखा है, प्लस बन गया माइनस बन गया तो अट्रैक्शन, तो this attraction forms ionic bond. तो डिपेंड करता है इस सिचुएशन पे आयनिक बंध बने चाहे Sahsanyojak bandh बने चाहे उपसहसंयोजक बने, जो भी बने, सिचुएशन ये रहेगी। Potential energy of the system, तंत्र की न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा वाली स्थिति होगी। इतनी बात क्लियर है। बंध कोई बना, आपको कहे नहीं ये तो कॉन्सेप्ट आपने कोवलेंट बॉन्ड का दे दिया, नहीं भाई ये हमने नॉर्मल बात कही है, बंध बनते टाइम ये सिचुएशन होगी। आगे की बात समझ में, कोई तकलीफ नहीं है। तो ये है आपका बॉन्ड फॉर्मेशन, है ना। अब देखो जब दो परमाणु आपस में मिलकर बंध निर्माण करते हैं तो अणु बनता है, बिल्कुल परमाणु तो रह ही नहीं सकता है, परमाणु प्लस परमाणु मिलके अणु, है ना। तो अणु बनेगा, ऊर्जा मुक्त होगी, बिल्कुल होगी। मुक्त ऊर्जा को क्या बोलेंगे? बंध ऊर्जा बोलेंगे, बॉन्ड एनर्जी बोलेंगे। तो बंध निर्माण से ऊर्जा निकलती है, सिस्टम एनर्जी छोड़ता है, हीट छोड़ता है, बिल्कुल। तो बंध निर्माण ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम है और बॉन्ड फॉर्मेशन में डेल्टा एच है ना, बॉन्ड फॉर्मेशन में डेल्टा एच क्या होगा? नेगेटिव। डेल्टा एच नेगेटिव का मतलब होता है ऊष्माक्षेपी, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। तो हम कहेंगे हाँ बात तो सही है, जब भी बंध निर्माण होगा तो ऊर्जा तो मुक्त होगी, सिस्टम हीट छोड़ेगा, प्रोसेस जो है एक्सोथर्मिक होगा। बात समझ में आ गई, कोई तकलीफ नहीं है यहाँ तक, ठीक है। अब हमने कहा चलो मान लिया बंध निर्माण जो है वो ऊष्माक्षेपी है। अब हमारे पास है लुईस कौशल octet law. क्या कहता है लुईस कौशल? तो देखो लुईस कौशल का मानना है कि भाई हर एक को ना स्टेबिलिटी अटेन करनी है, प्रत्येक तत्व क्या चाहता है? स्थायित्व प्राप्त करना चाहता है। कैसे करेगा? तो स्थायी को ढूंढेगा। तो जब स्थायी को ढूंढने गया तो उसको दिखा अक्रिय गैसें, तो देखा देखो हीलियम है, कुछ काम नहीं करती, बैठ रही थी, ये नियॉन है, ये आर्गन है, ये क्रिप्टन है, इनके कोई काम नहीं है, बस दिन भर बैठो, अकेले रहो, मस्ती से रहो, शांति से रहो। तो मैं भी चाहता हूँ कि मैं शांति से रहूँ, है ना। अब मैं चाहता तो मैं शांति से रह नहीं सकता, मैं तो अकेले ही नहीं रह पाता हूँ ना, मैं एच हूँ तो मुझे तो एच चाहिए ताकि मैं एच टू में रहूँ, तो ये कैसे शांति से रह लेती। तो वो देखता है कि यार इनका बाह्यतम कोश का अष्टक पूरा है, इनके बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन है, है ना। अब इनको तो भगवान ने दिया आठ इलेक्ट्रॉन, मुझे तो नहीं दी, तो मुझे तो कुछ काम करना पड़ेगा, है ना। तो मुझे भी अपने बाह्यतम कोश में क्या करने हैं, आठ इलेक्ट्रॉन लाने हैं।
तो मैं ले तो आऊं, पर कैसे? तो या तो मैं ट्रांसफर करूं या मैं शेयरिंग करूं, चाहे मैं उपसहसंयोजक बंध बनाऊं, ये सारे टर्म्स आगे आएंगे, है ना। तो अब चाहे वो आयनिक बंध बनाए, चाहे वो Sahsanyojak bandh बनाए, चाहे उपसहसंयोजक बंध बनाए, हमारे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें तो सिर्फ स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है। तो लुईस कौशल ये बात आपको नियम में समझा रहा है, आपको ये बात तो मुझे डे वन से पता थी, है ना। तो इसने नियम दे दिया, तुमने सोचा, बस इतना ही तो फर्क है, ठीक है। तो लुईस कौशल क्या कहता है, तो भाई इसका मानना है प्रत्येक तत्व, प्रत्येक तत्व स्थायित्व प्राप्त करने के लिए, है ना, प्रत्येक तत्व स्थायित्व प्राप्त करने के लिए अपने बाह्यतम कोश में, अपने बाह्यतम कोश में अष्टक पूर्ण करना चाहता है, है ना। हर एलिमेंट को चाहिए भाई आठ कर दो, octet पूरा करा दो कैसे भी करके, तो बाह्यतम कोश में अष्टक पूर्ण, है ना, अष्टक पूर्ण मतलब आठ इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, ठीक है। तो अष्टक पूर्ण, अष्टक पूर्ण करने के लिए, करने के लिए प्रयास करता है, ठीक है। हर एक को स्टेबिलिटी चाहिए, स्टेबिलिटी कैसे आएगी, तो हम कहेंगे octet पूरा करना है, तो वो ट्राई करता है। अब अष्टक पूर्ण करने के लिए वो क्या कर सकता है, तो हम कहेंगे देखो अष्टक पूर्ण करने के लिए उसके पास दो तीन चॉइस है। अष्टक पूर्ण करने के लिए तत्व लिखो, परमाणु लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। तत्व मतलब पदार्थ जिसमें एक ही तरह के परमाणु, तो एक परमाणु की बात कर लो चाहे पूरे ग्रुप की बात कर लो, ठीक है। तो अष्टक पूर्ण करने के लिए परमाणु क्या करेगा, तो हम कहेंगे पहला पॉइंट, या तो इलेक्ट्रॉन का साझा करता है, ठीक है भाई, या तो वो शेयरिंग कर ले, साझा कर ले, है ना। अब अगर वो इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा तो वो बंध बनाएगा सहसंयोजक या उपसहसंयोजक, ठीक है, दोनों में शेयरिंग चलती है, ठीक है। या फिर तो हम कहेंगे या तो शेयरिंग कर ले या ट्रांसफर कर ले, अथवा इलेक्ट्रॉन्स का स्थानांतरण करता है, ट्रांसफर करता है, या तो शेयरिंग करेगा या क्या करेगा, तो हम कहेंगे ट्रांसफर करेगा, ठीक है। टू कंप्लीट octet एलिमेंट या तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा या इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा। शेयरिंग से सहसंयोजक मान लो फिलहाल, और ट्रांसफर करेगा तो आयनिक बंध, मतलब बंध तो बनाएगा, है ना। तो हम कहेंगे ओके, अर्थात बंध निर्माण करता है। बॉन्ड तो आपको बनाना ही पड़ेगा, उसके बिना तो काम चलेगा, ठीक है भाई, बंध निर्माण करता है। इतनी बात क्लियर है। तो अब ले देखिए मुझे आठ इलेक्ट्रॉन करने हैं, कराने हैं एटम्स के, ठीक है। अब कुछ भी करना पड़े आठ करा लेंगे, ओके, यहाँ तक की बात क्लियर है। अब देखो आप कहोगे अष्टक अष्टक अष्टक, तो हीलियम तो बेचारी अष्टक लाई नहीं है ना, हीलियम तो क्या बोलते हैं डुप्लेट लाई, अष्टक आठ है ना, और क्या बोलूं डुप्लेट ही हुआ ना, दुष्टक तो बोल नहीं सकते, डुप्लेट ही बोल सकते, ठीक है। तो octet law जो है ये नियम हाइड्रोजन लिथियम है ना भाई, हाइड्रोजन एक का है तो दो कर लेगा, ये नियम हाइड्रोजन अथवा लिथियम है ना, अष्टक का जो नियम है ना, अष्टक जो है ये नियम नहीं लिख देते, अष्टक लिख देते अपन, अष्टक, अष्टक जो है, अष्टक हाइड्रोजन अथवा लिथियम पर लागू नहीं होता है। मतलब हाइड्रोजन हीलियम पे आठ कैसे लगाओगे, इनके पास तो दो की बात होगी, क्योंकि ये हीलियम की बराबरी करने की सोचेंगे, है ना, इनके पास तो जगह ही नहीं है आठ की, बाह्यतम कोश पूरा होना चाहिए, तो इनका तो कोश ही बनने से बस उसको पूरा कर दो, इनके दो कर दो, बाकी के आठ कर देना, ठीक है। तो हाइड्रोजन अथवा लिथियम पर लागू नहीं होता है ये निकटतम विन्यास, ये निकटतम अक्रिय गैस विन्यास, निकटतम अक्रिय गैस विन्यास अर्थात हीलियम, है ना। ये लोग ट्राई करेंगे कि हमें हीलियम का कॉन्फ़िगरेशन मिल जाए, ठीक है, अर्थात हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। लिथियम का एक इलेक्ट्रॉन छोड़ ही देता हूँ, चलो मैं भी हीलियम बन जाऊंगा। हाइड्रोजन का क्या है, मुझे कोई एक दे दे, चाहे शेयर करवा ले, चाहे मैं छीन के ले आऊँ, कुछ भी करवा लो, बट दो करवा दो, है ना। तो ये octet नहीं चाहते, ये डबल चाहते हैं ना, हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, ये डुप्लेट चाहते हैं, ठीक है। तो अपन लिख octet नहीं होके डुप्लेट चाहिए इनको, डुप्लेट कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, वन एस टू चाहिए, क्लियर। तो ये तो था आपका लुईस कौशल का अष्टक का नियम। अब क्या ये बात सही है, क्या सब पे लगाएं? हर कोई अष्टक मतलब चाहता है कि आठ हो जाए, अदरवाइज काम नहीं करूंगा। चेक कर लेते हैं। तो देखो अष्टक के नियम के अपवाद, है ना, अष्टक के नियम के अपवाद। अब देखो अपवाद आती मतलब है ना, बच्चे को टेंशन लेना शुरू कर देते यार, फिर अपवाद है, फिर रटना पड़ेगा, इतना कौन रटेगा inorganic chemistry में, तो ये है, बोलते क्या है, करते क्या है, होता क्या है, है ना, इतने सारे अपवाद हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, सब्जेक्ट से प्रेम रखो पहली बात, ठीक है। एक नियम बनाया हमने, अब मान लो कि ना हम किसी भी तो नियम बना सकते हैं ना, हमारे देश में 140 करोड़ की आबादी, तो नियम तो बन जाता है, है ना। अब मुझे बताओ नियम बना के हाँ हेलमेट पहनो, हेलमेट पहनो, हेलमेट पहनो, पर अब वो सरदार जी है वो तो नहीं पहनते, तो उतना सेफ है ना, ऑलरेडी पैक है ना, उनका सिर पूरा पैक है और वो सेफ है, और वो कोई भी रीज़न मान लो कि उनको हेलमेट नहीं, तो हेलमेट तो पहनना है ना, बट उसमें तो नहीं अप्लाई करा ना आपने, तो नहीं अपवाद है, अपवाद है, अरे अपवाद क्या हुआ, है ना, आपने नियम बनाया, सबके लिए बनाया, ठीक है, सब पे अप्लाई हो रहा है। अब पर्टिकुलर ये ऐसा चीज़ है कि भाई यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पा रहे, तो it's okay, नहीं कर रहे तो नहीं कर रहे, अब क्या कर सकते हैं, है ना। तो ओके, क्या बोले इसमें, तो सिमिलरली अष्टक का जो नियम है, है ना, अष्टक का नियम है भाई 8 होने चाहिए, होने चाहिए, होने चाहिए, लेकिन कई बार है ना 8 नहीं है, फिर भी कंपाउंड जिंदा है, जिंदा है मतलब स्टेबल है, आपकी लैब में पड़ा है, लेबोरेटरी में पड़ा है, बॉटल में रखा है, ओके। तो लगता तो है अष्टक सबको करना है, लेकिन हम 8-10 नहीं कर रहे तो उसका क्या कर सकते हैं। कंपाउंड तो लाखों करोड़ है, कितने कंपाउंड है, है ना, आसपास जितनी भी चीज़ें हैं वो सब कंपाउंड ही तो है, वो सब रसायन ही तो है। तो हम कहेंगे यार जितने लोग हैं उससे ज़्यादा कंपाउंड मिल जाएंगे, बिल्कुल मिलेंगे। तो फिर तो हम कहेंगे यार इतने सारे लोगों में अगर कुछ लोग नहीं अप्लाई हो रहा है तो it's okay, इसका मतलब अपना नियम गलत है, नियम तो परफेक्ट है, हाँ इसके बिना भी ये चीज़ पॉसिबल हो सकती है, ये ये केसेस है, पर सब में तो ऐसा नहीं लगेगा, ठीक है। तो अष्टक का नियम का अपवाद तो समझ में आ गया, इसको अपवाद बोला है, लेकिन ठीक है कुछ चीज़ों पे ये नहीं अप्लाई होता है। पहला है octet deficient कंपाउंड, है ना, पहला आपको कहा अष्टक न्यून यौगिक, अष्टक न्यून यौगिक, octet deficient कंपाउंड, ठीक है, अष्टक न्यून यौगिक बोल दो, इनको इंग्लिश में लिखे तो octet deficient compound, octet deficient compounds, ठीक है। अब इनमें क्या होगा, तो देखो अष्टक न्यून नाम से क्या लग रहा है, न्यूनता, डेफिशिएंसी, कमी, तो हाँ भाई कमी तो है। वे यौगिक जिनके केंद्रीय परमाणु के, सेंट्रल एटम की बात चलेगी क्योंकि वही तो शेयरिंग करेगा, ओवरलैप करेगा, है ना, hybridization करेगा, जो भी होगा सेंट्रल एटम की बात करेंगे। तो वे यौगिक जिनके केंद्रीय परमाणु में, है ना, केंद्रीय परमाणु में 8 से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, आठ नहीं होते, आप तो आठ आठ की झंडा लेके चले थे, आठ आठ होने चाहिए, हम कहेंगे नहीं आठ से कम वाले भी स्टेबल है। देखो तो आठ से कम इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बट स्टिल, परंतु फिर भी वे स्थायी होते हैं। ठीक है, इनके पास आठ तो नहीं है भाई, आठ से तो कम है, लेकिन बच्चे अभी भी वो क्या है, स्टेबल है, स्थायी होते हैं। ठीक है, अगर ऐसा है तो हम उन्हें octet deficient, अष्टक न्यून यौगिक कहते हैं। ठीक है, octet deficient कंपाउंड, अष्टक न्यून यौगिक कहलाते हैं। आठ होने चाहिए थे, आठ का झंडा हमने गाड़ा था बट आठ नहीं है। कैसे है ना, देखो यहाँ से केमिस्ट्री शुरू हो रही बच्चे, बहुत ध्यान से पढ़ना। अष्टक नियम समझ में आ गया, हर परमाणु को अपने बाह्यतम कोश में कितने करने, आठ। क्यों करने, तो हर कोई उत्कृष्ट गैस से मिलने गया, बस उसी की रीस खा के आ गया। रीस खा के आ गया मतलब कि नहीं मेरे को तो ऐसा ही बनना है, बस मुझे तो ऐसा ही चाहिए। तो ठीक है, सबने राग अलापना शुरू किया, आठ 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 होने चाहिए। अब उसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़े आठ करेंगे, लेकिन मान लो कुछ ऐसे भी यौगिक है जो कह रहे नहीं हमें जरूरत ही नहीं। क्यों जरूरत नहीं है, तो देखो मान लो मैं एग्जाम्पल लिखती हूँ बी एफ थ्री है ना, बी एफ थ्री, तो सेंट्रल एटम केंद्रीय परमाणु के सेंटर में कौन है, तो हम कहेंगे बी है। बी एफ थ्री में सेंटर में कौन होगा, बी होगा, बिल्कुल ये रहा बी। तीन फ्लोरीन के साथ तीन बॉन्ड बना रहा है, बिल्कुल बना रहा है, तो सेंटर में बी तीन बॉन्ड बना लिए। तो देखो फिलहाल तो मानना है एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते, ठीक है, एक बॉन्ड बना रही हो ना बच्चे, इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते, तो तुम कहोगे अच्छा भाई बी एफ थ्री ने तो तीन बॉन्ड बनाए, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो छह होंगे भाई। तो केंद्रीय परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, छह, होने कितने चाहिए थे, आठ, नहीं है बट स्टिल स्टेबल है, बी एफ थ्री आपको मिल जाएगा, है ना। तो B F three, B C L three, ये तो एक ही चीज हो गई ना, एफ हटा के सी एल लगा दो, ठीक है। और कुछ देखें तो बिल्कुल और कुछ में देखना, देखो मान लो अगर मैं आपसे कहूँ A L C L three, A L C L three, centre में कौन है, तो ए एल, तीन सी एल के साथ तीन बॉन्ड बना रहा है, तो बेटा तीन, एक ए एल तीन बॉन्ड, छह इलेक्ट्रॉन हो गए ना, समझ गए ना मेरी बात, है ना। एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है तो इसमें कितने, छह, तो A L C L three में सेंट्रल एटम केंद्रीय परमाणु एल्यूमिनियम के बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन हुए, तीन खुद के थे, तीन की साझा कर ली, है ना। तो हम कहेंगे हाँ लेकिन स्टेबल तो है, एल सी एल थ्री तो होता है, ठीक है। B E C L two, B E F two, B E C L two, B E F two, अब ये क्या है, तो देखो बेरिलियम लिखो, फ्लोरीन लिखो, फ्लोरीन लिखो, है ना। तो बेरिलियम कितने बॉन्ड बना रहा है, तो हम कहेंगे बेरिलियम तो ग्रुप टू का है और ज्यादा से ज्यादा दो ही बॉन्ड बनाएगा, तो इलेक्ट्रॉन कितने हुए, तो भाई चार हुए।
आठ होने चाहिए थे ना, नहीं होने चाहिए थे ना, होना तो जिंदगी में बहुत कुछ चाहिए था, बट नहीं, हम स्टेबल है, हम खुश है, कोई टेंशन नहीं। तो ये भी अष्टक न्यून यौगिक है, आठ से कम ऐसा कोई भी कंपाउंड जिसके सेंट्रल एटम के पास लेस देन एट इलेक्ट्रॉन हो, आठ से कम इलेक्ट्रॉन हो, बट स्टिल फिर भी वो क्या है, स्थायी है कि हाँ ठीक है हम जिंदा है, हमें कोई तकलीफ नहीं है, तो ठीक है भाई तुम्हें तकलीफ नहीं तो हमें क्यों तकलीफ है, कोई तकलीफ नहीं है ना। अब और एग्जाम्पल्स में तो बच्चे फिलहाल आप याद रखेंगे, जैसे मान लो गैलियम, तो देखो गैलियम भी तो बोरॉन फैमिली का है, बैंगन आलू गाजर, तो बोरॉन तीन बॉन्ड बनाएगा, एल्यूमिनियम तीन बॉन्ड बनाएगा, तो ये भी तीन बॉन्ड बना रहा है। और अगर ये तीन बॉन्ड बना भी ले तो छः ही तो कर पाएगा, तीन मिथाइल लगा दी, ठीक है। इसको देख के बच्चे डर जाते हैं, ओ ये तो कुछ नया ही दिख रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये भी वही है, इन्हीं की फैमिली का है, ठीक है। या फिर डाइबोरेन बी टू एच सिक्स, यहाँ बच्चों को लगता है ओ ये तो डाइमर हो गया, डाइमर हो गया, तो डाइमर हो के भी इसका अष्टक पूरा नहीं है, है ना। अब देखो मान लो तुम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, कहीं लिखा हुआ मिले थ्री सी टू ई, तीन सेंटर दो इलेक्ट्रॉन, है ना। फिलहाल याद रखेंगे, पढ़ाऊंगी आगे बनाना बॉन्डिंग किस में होता है, थ्री सी टू ई किस में होता है, तो बी टू एच सिक्स डाइबोरेन, ठीक है। अब हमने पढ़ा अष्टक न्यून यौगिक जिनके पास आठ से कम इलेक्ट्रॉन है, हमने पढ़ा अष्टक न्यून यौगिक octet deficient कंपाउंड, ऐसे कंपाउंड जिनके सेंट्रल एटम में केंद्रीय परमाणु के पास आठ से कम इलेक्ट्रॉन है, आठ तो नहीं है भाई हमारे पास, अष्टक पूरा नहीं है, ठीक है, बट स्टिल हम खुश हैं, हम जिंदा हैं, हम लैब में पड़े हैं, हम स्टेबल हैं, ओके बहुत बढ़िया। लेकिन इलेक्ट्रॉन की कमी तो है ना, हाँ तो इलेक्ट्रॉन की कमी तो है, तो मैं कह दूं इन्हें इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक कहते हैं। हम्म, कुछ तो लोग कहेंगे ऐसा थोड़ा ना होगा कि हाँ तुम मजे में रह लो, एक तो हमारी बातें भी नहीं मानो, कुछ तो बोलेंगे, तो भाई इन्हें इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक कहते हैं, ठीक है। फिर वो कहते हैं ये तो इलेक्ट्रॉन स्नेही होते हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉन को स्नेह करने वाला, जिसको इलेक्ट्रॉन के प्रति प्रेम है। हाँ तो यार कोई चीज़ नहीं होगी तो उसके प्रति प्रेम तो होगा ही ना, आठ होने चाहिए थे, नहीं है, तुम दिखा रहे कि हम खुश हैं, बट आठ नहीं है, अंदर से तो आवाज आ रही है आठ नहीं आठ नहीं आठ नहीं है, हाँ हम हैप्पी है, हैप्पी हैप्पी, है ना, नहीं मैं पढ़ाया तो बहुत सारा है ना, बट सब्सक्राइबर नहीं है, दिखा रहे हम खुश है खुश है खुश है, बट सब्सक्राइबर तो नहीं, तो अंदर से तो आवाज आती है ना यार इतना पढ़ाया इतनी मेहनत करी, क्या हुआ, कोई फायदा ही नहीं हुआ। तो अब कुछ तो लोग बोलेंगे, उसका क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर से आ जाती है कि हाँ यार हम इलेक्ट्रॉन स्नेही हैं, हम इलेक्ट्रॉन न्यून है, इलेक्ट्रॉन की हमारे पास कमी है, इलेक्ट्रॉन हम स्नेही हैं, इलेक्ट्रॉन हमें भी मिल जाए तो हम भी कुछ और होते, ऐसा तो होता ही है, इसमें क्या है, है ना। तो ठीक है, they are electrophile, electron स्नेही को हम लिखते हैं इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन को प्रेम करने वाला, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज, ठीक है। अब लुईस कैसे चुप रह सकता था, लुईस तो हमारी केमिस्ट्री में शांत बैठता ही नहीं। लुईस कहता है अच्छा अगर किसी को इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन स्नेही है तो उसको अम्ल बोलना, है ना, ऐसा लुईस ने कहा, इसलिए इन्हें हम अम्ल तो बोलेंगे, लेकिन कौन से, तो हम कहेंगे इन्हें लुईस अम्ल कहते हैं, तो अब तुम्हें कोई पूछ ले कि लो निम्न में से कौन सा लुईस अम्ल है, तो एक चीज दिमाग में जरूर लाना कि लुईस ने इनको भी अम्ल बोला था जो इलेक्ट्रॉन न्यून है, ऑल इलेक्ट्रॉन deficient स्पीशीज, सभी इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक जिनको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, जिनको इलेक्ट्रॉन मिले तो रख लेंगे, दे दो यार हमारा भी आर्ट हो जाए, हम भी खुश हो जाएँगे, है ना। तो वो सारे के सारे लुईस के अकॉर्डिंग क्या है, एसिड है। इतनी बात क्लियर है। तो पहला समझ में आ गया अष्टक न्यून यौगिक, ठीक है। अब अष्टक न्यून मान लो आठ से कम है, स्टेबल है, कोई तकलीफ नहीं है। सेकंड जो कैटेगरी आती है ना बच्चे, वो आती है अष्टक का प्रसार करने वाले यौगिक, octet expanding कंपाउंड, अष्टक का प्रसार करने वाले यौगिक, octet expanding कंपाउंड, एक्सपेंशन कर लिया। आप तो आठ आठ ही करते रहे ना, हम तो दस बारह चौदह इतने इलेक्ट्रॉन लेके बैठे हैं, हमारे कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है, है ना। क्या कर सकते हैं, आठ वाला स्टेबल होता है, आठ हमें शांति मिल जाती है, है ना। लेकिन कहते हैं आठ से ज़्यादा ही रखेंगे, हम स्टेबल है अभी भी, ठीक है, है ना। जनरल नियम था कि भाई आप हेलमेट लगा लो, हेलमेट लगा लो, बस हेलमेट लगाओगे, है ना, और कार चला रहे हो तो सीट बेल्ट बाँध लो, आपसे आओ नहीं गाड़ी में सी होनी चाहिए, तगड़ी होनी चाहिए, एक करोड़ की होनी चाहिए, है ना। हल्का सा भी टच लगे तो उसके वो क्या बोलते हैं एयर बैग खुल जाए, है ना। सीट बेल्ट तो हम हमेशा ही लगाएँगे, भूलेंगे नहीं। पीछे जो बैठेगा वो भी सीट बेल्ट लगाएगा, ये भी लगाएगा, मैं भी लगाऊँगा। बढ़िया एयर बैग होने चाहिए, है ना। और बढ़िया आ, क्या होती है कंप्यूटराइज्ड होनी चाहिए, यही के थ्रू चलनी चाहिए। रास्ते में जो भी आए खड्डे वड्डे आए तो अपने आप मैनेज कर, आपकी मर्जी है, जितना गुड़ डालो उतना मीठा है, है ना। तो अष्टक आठ होने चाहिए, बट अब आठ से ज़्यादा है फिर भी स्टेबल है तो ओके, नियम से आप ज़्यादा ही चल रहे हो तो भी टेंशन नहीं, they are still stable, है ना। तो हम कहेंगे ऐसे यौगिक, ऐसे कंपाउंड जिनमें सेंट्रल एटम में, वे यौगिक जिनमें केंद्रीय परमाणु के पास सेंट्रल एटम है, केंद्रीय परमाणु के पास आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं। समझे मेरी बात, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन से ऐसे कंपाउंड जिनमें सेंट्रल एटम के पास क्या है, आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अष्टक का प्रसार करने वाले यौगिक कहलाते हैं, octet expanding कंपाउंड, अष्टक का प्रसार करने वाले यौगिक कहलाते हैं।
ठीक है भाई, आठ से ज़्यादा है, अनस्टेबल है। अब ऐसा कौन मिल गया आपको? तो मिला भाई हमें ऐसा मिला, पहला उदाहरण हम कहेंगे हमें मिला पी सी एल फाइव, ठीक है, P C L five. Central atom तो हम कहेंगे पी, है ना, और बॉन्ड कितने बना रहा है? तो हम कहेंगे बॉन्ड पांच बना रहा है, ठीक। और वैसे भी फास्फोरस के बाह्यतम कोश में पांच ही तो इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्यों? फास्फोरस का परमाणु क्रमांक क्या है बोलो? फास्फोरस का परमाणु क्रमांक पंद्रह, पंद्रह मतलब दो आठ पाँच, हाँ दो आठ पाँच, बाह्यतम कोश में पांच इलेक्ट्रॉन है, है ना। या ग्रुप फिफ्टीन, ठीक है ना, परमाणु आ, क्या बोलते हैं आवर्त सारणी में जो इसका ग्रुप है वो फिफ्थ ए है, या समूह पंद्रह है, समूह पंद्रह मतलब बाह्यतम कोश में पांच, समूह सोलह मतलब बाह्यतम कोश में छह, सत्रह मतलब सात। तो हम कहेंगे ठीक है भाई पांच तो इसके और पांच शेयरिंग में, तो पांच पांच दस, बट स्टेबल, पांच पांच दस और हम मस्त, आठ होने चाहिए हम दस लेके बैठे, अनस्टेबल, तो ठीक है, octet एक्सपेंशन करने वाले कंपाउंड, ओके। और कुछ तो हम कहेंगे हाँ देखो एस एफ सिक्स के बारे में देखो, S F six central atom कौन है? एस। कितने बॉन्ड बना रहा है भाई? छह। सेंट्रल एटम सल्फर है, बॉन्ड कितने बना रहा है? तो हम कहेंगे छह, छह तो होते बाह्यतम कोश में। सल्फर का परमाणु क्रमांक सोलह, सोलह मतलब दो आठ छह, तो सल्फर के बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन है। बॉन्ड कितने बना रहा है? तो हम कहेंगे छह बॉन्ड बना रहा है, तो छह खुद के और छह बॉन्ड बना लिए तो बारह हो गए ना, तो हम कहेंगे हाँ छह खुद के और छह बॉन्ड बना लिए तो बारह, और बारह भी आठ से तो ज्यादा ही है, ये भी खुश है, इसको भी तकलीफ नहीं, ठीक है। और एग्जाम्पल तो हम कहेंगे देखो I F seven की बात करें, I F seven central atom I और एफ सेवन <clears throat> bond कितने बन रहे हैं? तो हम कहेंगे देखो सात बन रहे, I F seven में आई कितने बॉन्ड बना रहा है? तो हम कहेंगे सात। तो देखो बच्चे आई तो हेलोजन है, हेलोजन के पास खुद के कितने, तो मैं कहूंगी खुद के तो सात है, देखो है ना, तीन तीन कितने हो गए, तीन तीन छह और एक सात, और सात की शेयरिंग करी तो फोर्टीन, आठ पे लेके बैठे थे तो फोर्टीन, ये स्टेबल, ठीक है। और तो और तुम इतनी देर से सुन रहे हैं इनर्ट गैसेस बॉन्ड नहीं बनाती, बॉन्ड नहीं बनाती, स्टेबल रहती है, मस्त रहती है, कोई काम करने की जरूरत नहीं। लेकिन जीनॉन के कंपाउंड तो नोन है, है ना, जीनॉन तो बॉन्ड बना रही है, तो हम कहेंगे हाँ जीनॉन के कुछ कंपाउंड ज्ञात है, जैसे X C F two, है ना, XeF2। अब जीनॉन जो है उसके बाह्यतम कोश में देखो, जीनॉन अक्रिय गैस है, उत्कृष्ट गैस है, इनर्ट गैस है, आठ होते हैं इलेक्ट्रॉन, आठ में से काम में कितने लिए तो हम कहेंगे दो, तो बेटा दो काम में लिए तो बचे कितने, तो हम कहेंगे छः। तो ये लोन पेयर है, है ना, इसको बोलते हैं लोन पेयर असहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्म। अब एक बार मैं इसकी हिंदी लिख रही हूँ, बाकी मैं हर बार इसको लोन पेयर ही लिखूंगी। असहभाजित भी साझा नहीं किया हमने, है ना, हमने साझा नहीं किया, हम तो यूं ही पढ़े हैं, ठीक है। तो देखो छह तो पड़े हैं और दो इधर और दो इधर, भाई दो खुद के दो साझा किया तो साझे में आए ना आपके पास, तो छः और आठ और दस, तो हम कहेंगे हाँ यहाँ पे तो दस है, ये भी आठ से ज़्यादा भी मामला चल रहा है, ठीक है। तो जीनॉन के तो जितने भी होंगे भाई उन सब में आपको ऐसा ही बोलना पड़ेगा कि हमारे पास तो अष्टक पूरा ही था, ठीक है, अष्टक पूरा था, है ना। तो भाई जीनॉन जो है वो हमारी केमिस्ट्री में अंबानी की तरह है, मुकेश अंबानी, है ना। जीनॉन जो है वो हमारी केमिस्ट्री में अंबानी की तरह है, मुकेश अंबानी मान लें, और तो कोई काम करता नहीं है, ठीक है। तो इसमें तो हम कहेंगे देखो ये काम करने की जरूरत नहीं है, अष्टक पूर्ण था, लेकिन ये बहुत कंपाउंड बनाता है, बहुत मतलब ज्ञात है इसके कंपाउंड ना, और किसी के ज्ञात भी नहीं है। तो ये खूब काम करता है कि ठीक है ना, पैसा है, सब कुछ है, तो करूँ क्या, रोज क्या करूँ, रोज सुबह उठने के लिए कोई मोटिवेशन चाहिए ना, क्या आज मैं उठा हूँ, आज मैं क्या करूँगा, आज मैं चैप्टर पढ़ लूँगा, आज मैं यहाँ घूमने चला जाऊँगा, आज मैं अपने पेरेंट्स को हॉस्पिटल ले जाऊँगा, आज कोई मिलने आएगा, आज कोई दोस्त आएगा, या मैं किससे मिलने जाऊँगा, कुछ तो मोटिवेशन चाहिए। तो ज़िंदगी में मोटिवेशन ही ख़त्म हो जाएगा तो फिर उठने का मतलब ही नहीं, सोते रहो, है ना, फिर तो लिविंग और नॉन लिविंग में फ़र्क ही नहीं। तो जीनॉन कहता है हाँ ठीक है, मस्त है, अपन आठ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन हम तो बॉन्ड बनाएंगे और हम कंपाउंड बनाएंगे, मज़ा आता है, ठीक है। X C F two, X C F four. तो देखो बच्चे जीनॉन के बाह्यतम कोश में चार थे, तो हम कहेंगे हाँ देखो चार तो खुद के थे और चार तो चार ये रहे एक्स्ट्रा, है ना, तो चार बच गए और चार काम में ले लिए। तो देखो साझे में चार चार आठ हो गए, तो दस और बारह हो गए। बारह कैसे हुए, जितने बॉन्ड है उसका डबल कर लो, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो चार बॉन्ड में तो तुम कहोगे आठ हो गए, फिर दो दस और दो बारह, ठीक है। तो ऐसे तो जीनॉन में आप जितने भी बोल दोगे, अष्टक के और उदाहरण मैं आपको दे देती हूँ, आप खुद दिमाग लगाओ। एक्स सी एफ सिक्स कितने बना लिए होंगे इसने, है ना, एस एफ फोर यहाँ पे भी इसने ज़्यादा ही बना लिए होंगे, ठीक है। ये सारे काम आएंगे आपको आगे, आगे मैं सारे सिखाऊंगी आपको। I F five, ठीक है, सी एल एफ थ्री, ये सारे octet एक्सपेंशन के एग्जाम्पल्स हैं।
क्लियर? तो अष्टक नियम कह रहा था आठ होने चाहिए, तुमने कहा नहीं देखो आठ से कम थे स्टेबल है, मस्त है, आठ से ज़्यादा थे स्टेबल है, मस्त है। इसके अलावा तो बच्चे अब octet रूल एक और चीज़ मानता है कि भाई आपने बॉन्ड वॉन्ड बना लिए ना, पीछे आपके पास इलेक्ट्रॉन बचे, उनको लोन पेयर बोलते हैं। तो जो बचते हैं ना वो ऐसे बचने चाहिए दो चार छः। अगर इलेक्ट्रॉन बचे तो ऐसे बचने चाहिए दो चार छः, ऐसा नहीं बचना चाहिए एक बच गया, तीन बच गए, पांच बच गए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो एक और एक्सेप्शन है आपके पास, विषम इलेक्ट्रॉन युक्त स्पीशीज, विषम इलेक्ट्रॉन युक्त स्पीशीज, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज, ठीक है भाई। अब ये क्या है, है ना, तो देखो ये अष्टक नियम का अपवाद है, ऐसे कंपाउंड जिनमें बॉन्ड बनने के बाद में विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, है ना। उदाहरण देखो तो हम कहेंगे देखो मान लो NO2, अब NO2 में क्या हुआ तो देखो ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के बाह्यतम कोश में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। पहले एक तो एक चीज क्लियर करूं, है ना, मान लो तुम्हें नहीं आता कि ये बाह्यतम कोश कहाँ से लाते हो, तो परमाणु क्रमांक तो याद है, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. परमाणु क्रमांक सात है तो दो तो अंदर गए ना, वन इस टू, उसका तो काम ही नहीं है, सिर्फ बाहर वाले जो घूम रहे हैं वही तो पार्टिसिपेट करेंगे। तो हम कहेंगे वन इस टू तो छोड़ देते, बाहर वाले लेते, तो बाहर वाले पांच है, तो पांच में से क्या करेगा भाई, देखो दो तो मैं काम में ले रहा हूँ बॉन्ड बनाने के, ले लो, दो मैं अपनी मर्जी से दान दे रहा हूँ तो भाई दे दो, तो दो इधर गए, इसका मतलब है दान में गया। जब भी तीर बना दो मतलब डोनेशन, इसने इसको डोनेट किया, तो दो साझे में गए, दो दान में गए, चार पीछे कितना बचा, एक। तो ये एक जो है बच्चे ये ऑड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। दूसरा उदाहरण देखते हैं, तो देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल है NO, तो NO में हो जाएगा N डबल बॉन्ड O। तो देखो नाइट्रोजन के पास पांच थे तो दो ये रहे, एक पेयर और एक सिंगल। सिंगल को हम क्या बोलेंगे, ऑड इलेक्ट्रॉन, विषम इलेक्ट्रॉन युक्त स्पीशीज, है ना। बात समझ में आ रही है ना भाई। बचने के बाद एक पेयर बच जाता, दो बच जाते, चार बच जाते, तीन पेयर होते, छह इलेक्ट्रॉन बच जाते। अब विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन, मतलब ये तीन है ना, ये विषम संख्या है, ये एक है, ये विषम संख्या है, है ना। और एग्जाम्पल तो आप कह देना भाई सी एल ओ टू, ये भी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अष्टक नियम के अनुसार बंध बनाने के बाद जो रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन हो that should be even in number, सम संख्या में होने चाहिए। यहां देखने को मिले विषम संख्या में, तो ये भी अष्टक नियम का अपवाद है। इतनी बात क्लियर है। इसके बाद अगर मैं बात करूं बच्चे तो लास्ट जो एक्सेप्शन आता है हमारे पास वो आता है संक्रमण तत्वों के धन आयन।
है ना, संक्रमण तत्वों के जितने भी धनायन मिलेंगे वो आपके अष्टक नियम के अपवाद होंगे, उनमें हमेशा आठ से ज़्यादा ही मिलेंगे। चाहे आप जिंक प्लस टू ले लो, कैडमियम प्लस टू ले लो, मरकरी प्लस टू ले लो। अब zinc plus two, cadmium plus two, mercury plus two, इनमें तो अट्ठारह इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, है ना। तो भाई आठ को हम अक्रिय गैस कहते थे, अट्ठारह को तो हम अट्ठारह को छद्म अक्रिय गैस बोलते हैं, स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इसके अलावा तो हम कहेंगे F E plus two, M N plus two, इन सब में भी, है ना, इन सब में भी क्या होगा, तो हम कहेंगे इन सब में भी आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन ही मिलेंगे। कॉपर प्लस वन को फिर यहाँ डाल दो, इसके पास भी अट्ठारह हो जाएंगे, ठीक है। तो F E plus two, F E plus three, ये सब, ये सब अष्टक नियम के अपवाद है। अब ये अपवाद क्यों है, इसको स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन क्यों बोला, ये सब मैं आपको पढ़ाऊंगी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट क्लास के अंदर। वीडियो लेक्चर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ next time, till then take care, keep studying and bye bye.